एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज से हम सभी इंपॉर्टेंट स्कीम्स को रिवाइज करने जा रहे हैं। ये वीडियो आपके लेखपाल भर्ती परीक्षा के लिए जो आपकी 24 जुलाई को प्रस्तावित है उसके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि योजनाएं से प्रश्न लगभग आपसे पूछे जाएंगे एग्जाम में। तो जो भी योजनाएं अभी तक हमने पढ़ ली हैं उनका जो है आज से हम रिवीजन करने जा रहे हैं। और डेली बेसिस पर आपको रिवीजन का एक वीडियो मिला करेगा योजनाओं का। तो यह हमारा पार्ट वन है। चलिए पार्ट वन में देख लेते हैं कि कौन कौन सी इंपॉर्टेंट स्कीम्स को हमने सम्मिलित किया हुआ है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले स्कीम्स आपके सामने है दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना। इस योजना को जो है स्वीकृति मिली थी नवंबर 2014 में केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा। इसको स्वीकृति मिली थी नवंबर 2014 में और औपचारिक रूप से यह शुरू कर दी गई थी 25 जुलाई 2015 को नरेंद्र मोदी जी के द्वारा पटना से। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, प्रधानमंत्री जी के द्वारा 25 जुलाई 2015 को पटना से जो है औपचारिक रूप से इसकी जो है शुरुआत हो गई थी। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। अगर इसको स्वीकृति की बात की जाए तो इस योजना को स्वीकृति एक वर्ष पहले ही मिल चुकी थी, यानी कि नवंबर 2014 में ही इसको जो है इस योजना को स्वीकृति केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा मिल गई थी और आधिकारिक तौर पर यह शुरू होती है 25 जुलाई 2015 को पटना से। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसका लक्ष्य था अविद्युतीकृत गांवों का विद्युतीकरण करना, यानी कि जिन गांवों तक बिजली नहीं पहुंची है उन गांवों तक बिजली की सुविधाओं को पहुंचाना इस योजना का लक्ष्य था। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। एकदम शॉर्ट में हम योजनाओं को रिवाइज करेंगे, ज़्यादा डिटेल में हम नहीं जाएंगे, केवल हम उन्हीं की पॉइंट को कवर करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए रिलेवेंट होंगे। अगली योजना आपके सामने है पीएम सुरक्षा बीमा योजना। ये आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें थोड़ा सा अपडेट किया गया है हाल ही में इकतीस मई को। तो इसकी जो प्रीमियम राशि है पहले बारह रुपये हुआ करती थी, अब इसको बढ़ाकर बीस रुपये कर दिया गया है। तो यह योजना आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है, तो इसके बारे में बात कर लेते हैं। इसकी शुरुआत की गई थी नौ मई 2015 को। इसके लिए इसकी अर्हता है अठारह से सत्तर वर्ष की आयु समूह के जो लोग हैं इस योजना के पात्र हैं, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसकी प्रीमियम की राशि जो है अब बीस रुपये हो गई है वार्षिक, पहले यह बारह रुपये हुआ करती थी। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसका लाभ किसको मिलेगा, तो दो लाख रुपए का दुर्घटना बीमा कवर प्रदान किया जाएगा। इसके बारे में आपको याद रखना है, दो लाख रुपए का दुर्घटना बीमा कवर इसमें प्रदान किया जाएगा। अभिदाता की मृत्यु के अभिदाता की मृत्यु के समय उस दो लाख रुपए की जो बीमा की राशि है उसके परिवार के सदस्य को प्रदान की जाएगी इस योजना के तहत। इसके बारे में आपको याद रखना है। इस योजना का क्या नाम है, तो इस योजना का नाम है प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। अभिदाता की दुर्घटना से मृत्यु होने पर दो लाख रुपए की जो बीमा की राशि है वह उसके परिवार के सदस्य को प्रदान कर दी जाएगी। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट इसको याद रखना है। और इसकी प्रीमियम की राशि हाल ही में बारह रुपये से बढ़ाकर बीस रुपये कर दी गई है और 18 से 70 वर्ष आयु समूह के जो लोग होंगे ये इस योजना के पात्र हैं। इसके बाद अगली इंपॉर्टेंट स्कीम भी है, यह इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें भी इसकी प्रीमियम राशि में थोड़ा सा बदलाव किया गया है। पहले इसकी प्रीमियम राशि तीन सौ तीस रुपये हुआ करती थी, अब इसको बढ़ाकर चार सौ छत्तीस रुपये वार्षिक कर दिया गया है। तो यह भी यह भी स्कीम आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो इस स्कीम का नाम है प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना। 9 मई 2015 को इसकी शुरुआत की गई थी। इसकी अर्हता है 18 से लेकर 50 वर्ष की आयु समूह के जो लोग हैं इस स्कीम का लाभ ले सकते हैं। और इस स्कीम की मैच्योर मैच्योरिटी यानी कि इस स्कीम की जो परिपक्वता है वो 55 साल के बाद हो जाती है, यानी कि 55 वर्ष के बाद जो है इस स्कीम की परिपक्वता हो जाती है। तथा इस स्कीम में ऑटो डेबिट के द्वारा पैसे काटने की सुविधा भी मौजूद है, यानी कि जो भी अभिदाता इस स्कीम से जुड़ेगा उसका खाता इस स्कीम से लिंक कर दिया जाएगा और उसके खाते से जो है जो है प्रीमियम की जो राशि है ऑटो डेबिट हो जाएगी। यह भी सुविधा इसमें दी गई है। तथा इसकी जो प्रीमियम की राशि अब चार सौ छत्तीस रुपये कर दी गई है, वार्षिक सालाना कर दी गई है। पहले यह तीन सौ तीस रुपये हुआ करती थी। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसको आप स्टार मार्क कर लीजिएगा, इसको आप हाईलाइट कर लीजिएगा, यह डायरेक्टली आपसे एग्जाम में पूछी जा सकती है। इसका लाभ क्या है, इसमें लाभ क्या मिलेगा, तो किसी भी कारणवश अभिदाता की मृत्यु के बाद जीवन बीमा की राशि दो लाख रुपए उसके परिवार को दे दी जाएगी। तो ये इसके लाभ हैं, इसको आप देख लीजिएगा। बिल्कुल शॉर्ट में हम योजनाओं को रिवाइज कर रहे हैं यहाँ पे। अगली स्कीम आपके सामने है श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूर्बन मिशन। इसकी शुरुआत की गई 21 फरवरी 2016 को। इसका उद्देश्य क्या था? ग्रामीण क्षेत्रों को आर्थिक, सामाजिक एवं भौतिक रूप से सुदृढ़ क्षेत्रों के रूप में रूपांतरित करना इसका मेन उद्देश्य था और इसका क्रियान्वयन करता है ग्रामीण विकास मंत्रालय। इसके बारे में आप याद रखिएगा। अगली इंपॉर्टेंट स्कीम आपके स्क्रीन पर है पूरा। ये भी आपके ग्रामीण विकास से रिलेटेड स्कीम थी। इसके नाम से ही पता चलता है कि यह ग्रामीण विकास की इंपॉर्टेंट स्कीम थी। इसका पूरा नाम था provision of urban amenities in rural areas, यानी कि मतलब क्या हुआ, अर्बन एमेनिटीज यानी कि जो शहरी सुविधाएँ हैं उनको जो है गाँवों तक लाना, इसी उद्देश्य से इसको शुरू किया गया था पूरा को। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं पूरा को जो है पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम द्वारा जनवरी 2003 में तीव्र एवं सशक्त ग्रामीण विकास के लिए प्रस्तुत किया गया था। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसका पूरा नाम आप देख लीजिएगा, पूरा नाम इस एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। और इसके बाद अगले इंपॉर्टेंट स्कीम है उजाला। इसका पूरा नाम क्या होता है उजाला का? Unnat Jyoti by affordable LEDs for all. कम मूल्य पर एलईडी बल्ब उपलब्ध करवाने के लिए जो है इस योजना की शुरुआत की गई थी 1 मई 2015 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। तो इसके बारे में आपको याद रखना है।
कम मूल्य पर एलईडी बल्ब उपलब्ध कराने के लिए जो है 1 मई 2015 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इस स्कीम को शुरू किया गया था, जिसका नाम था उजाला स्कीम। आपको उजाला और उज्ज्वला में कंफ्यूज नहीं होना है, जल्दीबाजी में आप उजाला को उज्ज्वला मत पढ़ लीजिएगा और उज्ज्वला को उजाला मत पढ़ लीजिएगा। बिल्कुल दिमाग को स्थिर करके आपको एग्जाम में क्वेश्चन को सॉल्व करना है, क्योंकि इनके नाम थोड़े से मिलते जुलते हैं। उजाला को आप उज्ज्वला से कंफ्यूज कर सकते हैं, जल्दीबाजी में आप इसका आंसर दूसरा लगा देंगे तो आपका एक आंसर खराब हो जाएगा। तो एकदम इत्मीनान से परीक्षा देते समय आपको इत्मीनान से एकदम क्वेश्चन को पढ़ना है। तो उजाला स्कीम अगर आपसे पूछ ले तो उजाला स्कीम जो कि कम मूल्य पर एलईडी बल्ब उपलब्ध कराने के लिए शुरू की गई थी, इसको जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 1 मई 2015 को शुरू किया था। इसके बाद प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की अगर हम बात करें तो इसकी शुरुआत उत्तर प्रदेश के बलिया से की गई थी 1 मई 2016 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। तो उजाला जो स्कीम मैंने आपको ऊपर बताई है वह 1 मई 2015 को शुरू की गई थी और जो उज्ज्वला स्कीम है यह 1 मई 2016 को शुरू की गई थी उत्तर प्रदेश के बलिया से। गरीबी रेखा के नीचे यानी कि बीपीएल जो परिवार हैं उनको जो है स्वच्छ ईंधन उपलब्ध करवाने के उद्देश्य से जो है एलपीजी सिलेंडर देने के उद्देश्य से जो है इस योजना को शुरू किया गया था, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना। इसकी टैगलाइन थी स्वच्छ ईंधन बेहतर जीवन। आप याद कर लीजिएगा इसकी टैगलाइन क्या थी, तो स्वच्छ ईंधन बेहतर जीवन इसकी टैगलाइन थी। इसके बाद कहाँ गया, हाँ, इसके लक्ष्य क्या क्या थे, तो वर्ष 2020 तक गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन कर रहे 8 करोड़ परिवारों की महिलाओं को निःशुल्क रसोई गैस प्रदान करना इसका लक्ष्य था, इसका मोटिव था। हाल ही में इसका सेकेंड फेज स्टार्ट किया गया है उज्ज्वला 2.0 10 अगस्त 2021 को उत्तर प्रदेश के महोबा से इसका सेकेंड फेज जो है शुरू किया गया था। तो इसको भी आप स्टार मार्क कर लीजिएगा, डायरेक्टली आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है इसका सेकेंड जो फेज है और फेज है कब और कहाँ से शुरू किया गया। अगली स्कीम है प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण, सुपर इंपॉर्टेंट है, ग्रामीण विकास की यह स्कीम है। औपचारिक शुभारंभ इसका जो है 20 नवंबर 2016 को नरेंद्र मोदी द्वारा आगरा से किया गया था। तो आप इसे याद कर लीजिएगा, यहाँ पे प्रधानमंत्री आवास योजना हम ग्रामीण की बात कर रहे हैं, तो औपचारिक शुभारंभ इसका 20 नवंबर 2016 को नरेंद्र मोदी जी के द्वारा आगरा से किया गया। इसका उद्देश्य था 2022 तक सबके लिए आवास, इसका उद्देश्य था। तो आप इसे याद कर लीजिएगा, 2022 तक सबके लिए आवास इस स्कीम का मेन मोटिव था, मेन उद्देश्य था। इस स्कीम के तहत जो है समतल क्षेत्रों में यानी कि मैदानी क्षेत्रों में प्रति आवास एक लाख बीस हज़ार रुपये और पहाड़ी क्षेत्रों में एक लाख तीस हज़ार रुपये की सहायता का प्रावधान जो है इस स्कीम में किया गया था। इसके बारे में आप याद रखिएगा। इसके बाद इसके लागत का जो बंटवारा यानी कि इसमें जो खर्च आएगा समतल क्षेत्रों में यानी कि पहाड़ी क्षेत्रों में साठ संबंधित चालीस यानी कि साठ परसेंट आपका केंद्र सरकार वहन करेगी और चालीस परसेंट आपकी राज्य सरकार वहन करेंगी समतल क्षेत्रों में, और पहाड़ी क्षेत्रों में नब्बे परसेंट आपकी वहन करेगी केंद्र सरकार और दस परसेंट आपकी राज्य सरकारें वहन करती हैं।
ये इसका लागत का बंटवारा बंटवारा है प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण का। इस योजना को जो है मार्च 2024 तक जारी रखने की मंजूरी मिल गई है, यानी कि अब यह जो योजना है मार्च 2024 तक चलेगी। हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा यह डिसीजन, यह फैसला लिया गया था। और इसके अंतर्गत इसकी उपलब्धियां क्या-क्या अभी तक हैं, तो यहाँ पे देख लीजिए, 29 नवंबर 2021 तक जो है इस योजना के तहत कुल 2.95 करोड़ आवासों के लक्ष्य में से 1.65 करोड़ आवासों का निर्माण किया जा चुका है। तो ये आप याद कर लीजिएगा, अभी तक इसमें 29 नवंबर 2021 तक 1.65 करोड़ आवासों का निर्माण किया जा चुका है। कितने में से? तो इतना का निर्माण करना था दो लाख two point nine five lakh crore, दो दशमलव नौ पाँच करोड़ आवासों का जो है निर्माण करना था, जिनमें से एक दशमलव छः पाँच करोड़ आवासों का निर्माण किया जा चुका है आपका 29 नवंबर 2021 तक। इसके बाद आखिरी स्कीम आपके सामने है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। इसकी शुरुआत की गई थी आपकी 22 जनवरी 2015 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा हरियाणा के पानीपत जिले से, आप याद कर लीजिएगा। इसका उद्देश्य क्या था? लिंग आधारित भेदभाव की रोकथाम और लिंग चयन का उन्मूलन करना, बालिकाओं की सुरक्षा सुनिश्चित करना, बालिकाओं की शिक्षा और भागीदारी को सुनिश्चित करना इस स्कीम का मेन उद्देश्य था, जिसका नाम था बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। 22 जनवरी 2015 हरियाणा के पानीपत से इसकी शुरुआत की गई थी। तो दोस्तों इस तरह से हमने 9 इंपॉर्टेंट स्कीम को यहाँ पे रिवाइज कर लिया है। I hope यह वीडियो आपको पसंद आएगा। इसका अगला भाग हम जल्दी अपलोड करेंगे। तब तक के लिए thank you, thanks for watching, thank you.